हेलो दोस्तों, welcome to our channel FinTalk, जहां हम लोग डिस्कस करते हैं बैंकिंग, फाइनेंस और stock market के बारे में, और जहां पर आप लोगों को best free online stock market के वीडियोस विद एग्जांपल्स मिलते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन पर क्लिक करें जिससे आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम लोग candlestick चार्ट्स और उसके फॉर्मेशन के बारे में। कि वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम लोग देखते हैं चार्ट्स होते क्या हैं, उसकी ज़रूरत कहाँ पड़ती है। देखिए, कोई भी ट्रेडर या इन्वेस्टर होगा तो वो चार्ट्स का यूज़ प्राइस के मूवमेंट को देखने के लिए करेगा कि कोई भी पर्टिकुलर कमोडिटी की प्राइस कब ऊपर जाती है, कब नीचे जाती है, कब वो साइड वाइज चलती है, उसको देखने के लिए वो चार्ट को यूज़ करता है। अब ट्रेडिशनल चार्ट्स हमारे पास जो अवेलेबल होते हैं वो होता है लाइन चार्ट्स। इसी प्रकार से हमारे पास बार चार्ट्स अवेलेबल है और पॉइंट एंड फिगर है। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि candlestick चार्ट्स क्या होता है, वो कैसे बनता है। तो candlestick चार्ट्स को हम लोग बोलते हैं जापानीज candlestick चार्ट्स, ये भी बोलते हैं हम लोग। ये एक प्रकार का फॉर्म है किसी चार्ट का, ये हम लोग इसको ऐसा बोल सकते हैं कि ये एडवांस चार्ट है हमारे लिए। इसको डिस्कवर किया था जापान के अंदर होमा नाम के एक व्यक्ति ने। तो वो राइस का एक ट्रेडर था जिसने डिमांड और सप्लाई देखने के लिए इस तरीके के चार्ट्स को डिस्कवर किया। इससे पहले वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर बार चार्ट या फिर पॉइंट एंड फिगर चार्ट को यूज करते थे। तो nowadays it is a style of financial chart, तो हम लोग वही देखने वाले हैं आज। तो इसका नाम जो कैंडल हुआ है वो रियलिस्टिक कैंडल से मिलता जुलता है, क्योंकि इसमें जो फॉर्मेशन होता है वो इस तरीके से होता है, तो इसका नाम भी कैंडल के ऊपर ही पड़ा है और इसकी स्टिक्स के जैसा, तो इसका नाम भी एग्जैक्टली कैंडल से ही लिया गया है। तो हम लोग देखते हैं इसका फॉर्मेशन होता कैसे है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को यहाँ पर एक टिपिकल लाइन चार्ट दिख रहा होगा। लेट्स से हम लोग इस, इस चार्ट को पहले समझते हैं और एज्यूम करते हैं कि ये एक वीक का चार्ट है, वन वीक का चार्ट है। किसी भी stock को हम लोग यहाँ पर एज्यूम कर सकते हैं अभी। तो देखिए वो stock जो है वो मंडे के दिन स्टार्ट हुआ फिफ्टी रुपीज़ की प्राइस से, वो stock यहाँ से स्टार्ट हुआ है अपना, वो स्टार्ट ओपन हुआ है, इसको ऐसा कह सकते हैं, ये स्टार्ट ओपन हुआ है फिफ्टी रुपीज़ पे, इसने हाई बनाया वन ट्वेंटी रुपीज़ का, फिर इसने लो बनाया ट्वेंटी रुपीज़ का और फाइनली क्लोज हुआ वो एटी रुपीज़ पे। तो एक वीक के अंदर यानी कि फ्राइडे के दिन वो क्लोज हुआ एटी रुपीज़ पे, उसने लो बनाया विद इन ए वीक, ऐसा टाइम आया होगा जहां पर उसने लो बनाया था ट्वेंटी रुपीज़ का, इसने हाई बनाया वन ट्वेंटी रुपीज़ का और ओपन हुआ था फिफ्टी रुपीज़ पे। ये डेटा हम लोग यहाँ से एनालाइज कर सकते हैं। ये डेटा आपको भी समझ में आ रहा होगा यहाँ पर कि इस डेटा को कैसा एनालाइज हम लोगों ने किया है। तो देखिए यहाँ पर वो ओपन हुआ था, यहाँ पर उसने हाई बनाया, यहाँ पर उसने लो बनाया, यहाँ पर उसने क्लोज मारा। तो इसी को हम बोलते हैं O H L C, O H L C, open, high, low और क्लोज। तो अब हम लोग इस चार्ट से ये देखते हैं कि कैंडल फॉर्म कैसे होती है। देखिए हम लोग इसको यहाँ से देखते हैं, ये कैंडल हम लोगों ने फॉर्म की इसको, ये कैंडल एग्जैक्टली जो डेटा इसमें शो हो रहा है वही डेटा इस कैंडल के अंदर शो हो रहा है। बट यहाँ पर देखिए आप डिफरेंस कहाँ आ जाता है, ये सेम इस चार्ट का ट्रांसफॉर्मेशन है कैंडल के फॉर्म में। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम लोग देखते हैं, देखिए ओपन कहाँ पर हुआ होगा। अगर स्टॉक्स, अगर मुझे कैंडल का कलर यहाँ पर ग्रीन नजर आ रहा है, इसका मतलब मेरी ओपन प्राइस और क्लोज प्राइस, ओपन प्राइस मेरी कम हुई होगी, क्लोज प्राइस ज़्यादा रही होगी। इसका मतलब है मेरा कैंडल यहाँ पर ग्रीन दिखाएगा, यानी कि कम पे खुला है stock और तेजी करके क्लोज हुआ है। तो अब देखते हैं हम लोग, ये वीकली हम लोगों ने देखा था कि वीकली किसी कमोडिटी का ये एक चार्ट हो सकता है। तो ओपन हुआ वो यहाँ पर, उसने हाई बनाया यहाँ पर, लो बनाया उसने यहाँ पर और फाइनली क्लोज हुआ वो यहाँ पर। तो यानी कि प्राइस ने कहाँ से कहाँ तक का मूव किया, एक वीक के अंदर अगर उसकी ग्रोथ देखी जाए तो वो चला यहाँ से फिफ्टी रुपीज से उसने ग्रोथ स्टार्ट किया, कहाँ तक चला, एटी रुपीज तक। इसलिए कैंडल का कलर जो है वो ग्रीन है। तो आपने देखा किस तरीके से डिटेल्स सारी इसके अंदर आ चुकी है। तो अब देखिए एक नॉर्मल टिपिकल candlestick को हम लोगों ने भी समझा, एक बार चार्ट से इसको कन्वर्ट कर दिया हमने कैंडल के फॉर्म में। देखिए ये पॉइंट है हाई पॉइंट, ये पॉइंट है यहाँ पर लो, ये है ओपन, ये है क्लोज। अगर इसका कलर ग्रीन है तो ये देखिए आपका क्लोज हमेशा ऊपर होगा, तभी इसका कलर ग्रीन होगा यहाँ पर। अब इसको बोलते हैं हम लोग अपर शेडो, इसको बोलते हैं हम लोग लोअर शेडो। ये है real body. One more example हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट डे क्या हुआ है। देखिए नेक्स्ट डे जो कैंडल का कलर दिखा रहा है वो दिखा रहा है रेड। इसका मतलब ये हो रहा है यहाँ पर कि ओपन हुआ होगा ऊपर, क्लोज हुआ होगा नीचे। तो ये तो हो गई ओपन और क्लोज। तो ओपन और क्लोज के बीच में हमेशा रियल बॉडी होती है, रियल बॉडी कनेक्ट करती है हमेशा ओपन और क्लोज को। ये जो हाई होता है हमारा और ये तो लो होता है, हाई हमेशा ऊपर होगा, यहाँ पर कभी क्लोज भी हो सकता है, यहाँ पर कभी ओपन भी हो सकता है। तो इन दोनों के लिए डेफिनेशंस अलग हो जाएगी, बट रियल बॉडी हमेशा ओपन और क्लोज को कनेक्ट करती है। तो प्राइस ओपन हुई थी मेरी एटी रुपीज पे, यहाँ पर जब प्राइस थी एटी रुपीज थी, दिन में हो सकता है या वीक का हम लोग कंसिडर कर रहे हैं तो वीक में ये प्राइस कभी ना कभी वन ट्वेंटी के आसपास पहुँची होगी, तो इसने हाई बनाया अपना। उसके बाद प्राइस जो है फोर्टी रुपीज पे आके बीच में कभी ना कभी फोर्टी रुपीज पे आई और वीक के एंड में फ्राइडे के दिन जो प्राइस थी वो सिक्सटी रुपीज पे क्लोज हुई, यानी कि प्राइस जो है वो डिक्रीज हुई 80 से लेकर 60 के बीच में, इसलिए जो कैंडल में बॉडी का कलर आप देख रहे हैं वो रेड हो गया है। इंपॉर्टेंट चीज़ें हम लोग कुछ देख लेते हैं इसके बारे में। देखिए, ज़रूरी नहीं कि हम लोग हमेशा वन वीक का इसका डेटा कैलकुलेट करें, ये हो सकता है कि वन मिनट का भी हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, वन आवर का डेटा भी कैलकुलेट कर सकते हैं, वन वीक का भी कर सकते हैं, वन मंथ का भी कर सकते हैं, वन ईयर का भी डेटा हम लोग इससे देख सकते हैं। अगर एक मिनट के अंदर क्या ओपन, हाई, लो और क्लोज बनता है उसका भी एक कैंडल फॉर्म हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। एक आवर के अंदर क्या ओपन, हाई, लो और क्लोज रहा उसके अकॉर्डिंग भी हम लोग कैंडल बना सकते हैं। तो ये कैंडल हमारी थर्टी मिनट्स की भी बन सकती है, इंट्राडे की भी बन सकती है, एंड ऑफ द डे की भी कैंडल बन सकती है। तो एक बार हम लोग इसको और सिंप्लीफाई करते हैं। तो देखिए, जो कैंडल हम फॉर्म करते हैं वो मंथली हो सकती है। अगर मंथली होगी तो टोटल चार्ट में मेरे पास कितनी कैंडल आएगी? अगर मैं वन ईयर का चार्ट निकालता हूँ तो मेरे पास कितनी कैंडल बनेगी? एक मंथ की एक कैंडल बनेगी, यानी कि ट्वेल्व मंथ्स की ट्वेल्व कैंडल्स मेरे पास बनेगी। अगर मैं वीकली निकालता हूँ और वन ईयर चार्ट के अंदर मैं बात कर रहा हूँ तो मेरे पास फिफ्टी टू कैंडल्स बनेगी in a year. End of the day अगर मैं निकालूंगा तो मेरे जितने trading सेशन होंगे टू फिफ्टी टू एक अप्रॉक्स यहाँ पर निकलेगा। अगर किसी दिन छुट्टी होती है या किसी, किसी दिन हॉलीडे और होगा तो वो और माइनस हो जाएगा, यानी कि टू फिफ्टी टू मेरा अप्रॉक्स यहाँ पर end of the day candles होगी अगर मैं वन ईयर की बात करूंगा। अगर मैं इंट्राडे में वन डे में बात कर रहा हूँ, इंट्राडे के अंदर अगर थर्टी मिनट्स का मैं लेता हूँ तो अप्रॉक्स बारह मेरी कैंडल बन जाएगी। अगर मैं यहाँ पर फिफ्टी मिनट्स का चार्ट लेता हूँ तो वहाँ पर अभी हम बात कर रहे हैं इंट्राडे की, यहाँ से फिफ्टी मिनट्स का चार्ट लूंगा तो अप्रॉक्स मेरी ट्वेंटी फाइव कैंडल्स वहाँ पर बन जाएगी और पाँच मिनट के अंदर अप्रॉक्स मेरी सेवेंटी फाइव कैंडल्स बन जाएगी इंट्राडे के अंदर। तो ये हम लोगों ने एक सिंपल डिस्कस किया। अगर आपको चार्ट्स देखना है तो आपकी स्क्रीन पे भी चल रहा है, देखिए आप ये चार्ट थर्टी मिनट्स का भी हो सकता है, फाइव मिनट्स का भी हो सकता है और ये एंड ऑफ द डे का भी चार्ट हो सकता है। तो हम लोग वीडियो को भी एंड करते हैं, हम लोग एक केस स्टडी और देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग, अ, इस वीडियो को एंड करते हैं। तो एक बार आप इसको जरूर ट्राई करिए वीडियो को पॉज करने के बाद कि इसका कैंडल कैसे बनेगा। देखिए फर्स्ट जनवरी के दिन हमारी जो शेयर की प्राइस थी वो थी थ्री ट्वेंटी फाइव। नाइनटीन जनवरी के दिन इसने हाई बनाया, यहाँ पर ये ओपन हुआ था, हाई बनाया इसने थ्री सेवेंटी फाइव का। ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी के दिन इसने लो बनाया, एक यहाँ पर लो बनाया इसने थ्री हंड्रेड का, और फिर थर्टी फर्स्ट जनवरी के दिन ये जो है थ्री फिफ्टी का इसने क्लोजिंग कर दिया। तो हम लोग बात कर रहे हैं वन मंथ की कैंडल फॉर्मेशन का। अब हम लोग वन मंथ की कैंडल फॉर्मेट करते हैं। उससे पहले हम लोग देखते हैं कि देखिए बार चार्ट पे ये किस तरीके का शो होगा। ये हमारा टाइम का एक्सिस है, ये हमारा प्राइस का एक्सिस है। ओपन हुआ था एक तारीख के दिन, क्लोजिंग हुआ थर्टी के दिन। तो देखिए ओपन हुआ हमारा थ्री ट्वेंटी फाइव से, प्राइस उसके बाद धीरे धीरे करते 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 ऊपर पहुंची। ऊपर पहुंचने के बाद उसने लो मारा एक, उसके बाद फाइनली वो 350 पे क्लोज हो गई, यानी कि 325 यहाँ पर चला, यहाँ से 375 का इसने हाई बनाया, यहाँ पर लो बनाया 300 का, और फाइनली इसने 350 पे क्लोजिंग कर दी। तो ये तो हमारा लाइन चार्ट के अंदर हम लोगों ने समझा। इसकी हम लोग एक कैंडल फॉर्म करते हैं। देखिए, यानी कि मेरी कैंडल का कलर कौन सा बनेगा, प्राइस कहाँ से कहाँ तक चली, 325 से 350, यानी कि कैंडल का कलर बनेगा ग्रीन। प्राइस चली यहाँ से, ओपन हुआ था यहाँ पर, प्राइस थी यहाँ पर, ओपन होने के बाद इसने हाई बनाया तो और इसने लो बनाया यहाँ पर, यहाँ पर इसने क्लोजिंग करी और यहाँ पर हाई बनाया। हाई बनाया इसने कितने का, 375 का। क्लोज हुआ ये 350 पर, ओपन हुआ था ये 325 पर, और इसने लो बनाया था 300 का। सो, आप लोगों ने यहाँ पर कैंडल candlestick को समझा और candlestick चार्ट्स किस तरीके से फॉर्म होता है इसको आपने देखा है।
तो आई होप कि दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। आपका कोई सुझाव या सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।